Hi friends, welcome back to my channel Priya's DIY। Friends, आज इस वीडियो में मैं आप सबके साथ में एक powerful herbal hair oil share करने वाली हूँ, जिसकी मदद से आपके बालों का हेयर ग्रोथ डबल स्पीड से हो जाएगा। और अगर आपको गंजेपन की प्रॉब्लम है या आपके बाल बहुत पतले हैं तो वो भी प्रॉब्लम इस hair oil से दूर हो जाएगी। फ्रेंड्स, इसको मेल और फीमेल दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं, ये इक्वली वर्क करेगा और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और दोस्तों, इसमें मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया है वो सभी इंग्रेडिएंट्स हमारे बालों के लिए रामबाण इलाज मानी जाती है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद वहां पर एक नोटिफिकेशन बेल आ जाता है, अगर आप उसे ऑन कर देंगे तो मेरे आने वाले हर एक वीडियो के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए देखते हैं इस hair oil को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ पे सबसे पहले मैंने 100 ग्राम यानी कि आधा कप जितना कलौंजी का तेल लिया है। दोस्तों, कलौंजी का तेल हमारे बालों की बढ़ने की स्पीड को डबल कर देता है। और यहाँ पे 100 ग्राम जितना ही कोकोनट ऑयल लिया है। फिर यहाँ पे मैंने कुछ नीम की पत्तियों को धोकर सुखा लिया है। आप भी इस तरह से सूखी नीम की पत्तियाँ लें या फिर आप फ्रेश वंस भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे है 2 चम्मच मेहंदी का पाउडर और 2 चम्मच ही आंवला पाउडर। अगर आपके पास आंवला पाउडर नहीं है तो आप रॉ आंवला भी यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने 2 बड़े चम्मच ग्रीन टी ली है। दोस्तों, ग्रीन टी में बहुत सारी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ रहती हैं जो हमारे बालों के लिए बहुत ज़रूरी है। फिर यहाँ पे मैंने 1 चम्मच जितना काली मिर्च का पाउडर लिया है। आपके पास पाउडर नहीं है तो आप काली मिर्च भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे है कैम्फर यानी कि कपूर। दोस्तों, कपूर हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है। इसमें सूदनिंग प्रॉपर्टीज़ रहती हैं जो हमारे बालों को बहुत ही अच्छे से रिफ़्रेश करती हैं, हमारे स्काल्प को डैंड्रफ से बचाती है और भी ब्लड सर्कुलेशन भी प्रमोट करता है। फिर ये लास्ट में मैंने लिया है गार्लिक। दोस्तों, गार्लिक के मैंने 6 से 8 क्लव्स ले लिए हैं और उसे अच्छे से कट कर लिया है। तो चलिए देखते हैं अब हम इस ऑयल को कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले आप स्टव को हाई फ्लेम पर ऑन कर लें और यहाँ पे मैंने एल्यूमिनियम का हैवी बॉटम वाला वॉक लिया है। आप कोई भी वॉक ले सकते हैं जिसकी हैवी बॉटम हो। फिर मैं इसमें डालूँगी कलौंजी का ऑयल और इसके बाद हम ऐड करेंगे कोकोनट यानी कि नारियल का तेल। इस वक्त आपको फ्लेम को हाई पर ही रखना है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये हैवी बॉटम पैन है तो जलेगा नहीं। फिर मैं इसमें ऐड करी हूँ क्रश की हुई ग्रीन टी और फिर गार्लिक।
और लास्ट में मैं ऐड करूँगी क्रश किया हुआ कैम्फर यानी कि कपूर। इस तरह से इसे क्रश कर देने से इसका एक पाउडर फॉर्म तैयार हो जाता है, जो इसमें आसानी से मेल्ट हो सकता है और इसकी सारी गुडनेस इसमें आसानी से डाइल्यूट हो सकती है। फिर हम एक चम्मच की मदद से इसे चला लेंगे और तीन से पाँच मिनट तक आप इस ऑयल को ऐसे ही चलाते रहे और फिर जब इसमें थोड़ा सा उबाल आ जाए तब आप गैस को बंद कर दें। आप देख सकते हैं कि तेल काफ़ी हद तक अभी गर्म हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ करी लीव्स यानी कि नीम के पत्ते और फिर मैं इसमें डालूँगी काली मिर्च का पाउडर। बाद में मैं डाल रही हूँ आंवला पाउडर और लास्ट में मैं ऐड करूँगी मेहंदी यानी कि हेना पाउडर। दोस्तों, इस टाइम पे हम सभी पाउडर चीज़ों का ही इस्तेमाल करेंगे क्योंकि इस टाइम पे आप देख सकते हैं कि गैस बंद होने के बावजूद इसमें काफ़ी अच्छी तरह से झाग आ रहा है। ये इसीलिए क्योंकि तेल गर्म होने की वजह से इसमें हमने जो भी इंग्रेडिएंट्स अभी डाली है वो सभी पक जाएगी और इसका अर्क नीचे तेल के उतर आएगा। आप इसे दो से तीन मिनट तक ऐसे ही चलाएं और फिर इसे तीन से चार घंटे तक मिनिमम ठंडा होने दें और फिर इसे स्ट्रेनर की मदद से हम इसे स्ट्रेन कर देंगे। चार घंटे के रेस्ट के बाद आप देख सकते हैं कि इसके तले पे इसकी सारी इंग्रेडिएंट्स बैठ गई हैं। अब हम इसे एक स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन कर लेंगे और एक कांच के कंटेनर में इस ऑयल को शिफ्ट कर देंगे। मैंने यहाँ पे कांच की बोतल में इसको स्टोर करके रख दिया है। आप भी इस तरह से अगर इसको स्टोर करेंगे तो आप इसे महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल के लिए आप सिर्फ इसे हल्का सा गर्म करें और अपने स्काल्प पर मसाज करें। इसे अगर आप हफ्ते में तीन बार इस्तेमाल करेंगे तो आपको दो ही हफ्तों में बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। यह आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करेगा और आपके हेयर फॉल को भी स्टॉप करेगा। अगर आपको प्रीमेच्योर ग्रेइंग यानी कि उम्र से पहले ही सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम्स हैं तो वो भी बहुत आसानी से दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे मेरे आने वाले हर एक वीडियो के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे और आप एक भी वीडियो मिस ना करें। तो अभी के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।